कैसे हैं आप लोग? I hope each and everything will be fine. पड़ाई कैसी चल लएई? तो हम लोग सुरू करने जा रहे हैं आज जैनिजम इससे पहले की क्लास हम लोग सुरू करें अभी 6 अक्टूबर से अनकेडमी में अपना बैच सुरू हुआ है तुक्रेक यूपीएससी हिंदी माध्यम के लिए लक्ष दो जार बाइस और इंग्लिस माध्यम के लिए मिसंट ट्वंटी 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 ट्वंटीडू कम्प्लेट कवरेज ट्रिलिम्स और मेंस के साथ आईए मेरे कोट को यूज करिए डॉक्टर विशाल टैन सब कैपिटल में है और इस कोर्स को एंजॉय करिए ठीक है तो अब हम लोग सुनू कर रहे हैं अपना आज का क्लास और क्लास सुनू करने जा रहे हैं जैनिजम से जैन धर्म बहुत इंपॉर्टन सेग्मेंट हमारे UPSC GS के लिए सबसे पहला सवाल उठता है कि ये जैन सब्द ये जैन सब्द निकला कहां से तो ये जैन सब्द निकला है जिन से जिनका अर्थ क्या है जिनका अर्थ है जिते अंदिरिये अर्थात जिसने अपने अंदिरियों को वस्प में कर लिया जिनका मतलब जिते अंदिरिये और जिते अंदिरिये का मतलब फू है कंकोर्ड अब सवाल उठता है ये है जिनका मतलब अब सवाल उठता है कि जैन धर्म कहां और और कब दिक्सित हुआ तो इसका उत्तर है कि जैन धर्म का विकास गंगा की घाटी में सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में हुआ तो हम कह सकते हैं कि जैन धर्म का जैन अस्थल मुख्यता बिहार में हुआ सवाल उठता है किया धर्म क्यूं विक्सित हुआ तो इसका उत्तर है कि इस धर्म का विकास कर्म कांडों के विरुद्ध उच नीच पाप पुन्य एवं जन्म के आधार पर स्रिष्ठता तथा जाती प्रथा के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया स्वरूप विक्सित हुआ आई बात समझ में जो कर्म कांड थे जो उच नीच का कंसेप्ट था पाप पुन्य का कंसेप्ट था जाती प्रथा की जो संकल्पना थी जन्म के आधार पर जो स्रिष्ठता थी उसकी विरुद्ध इसका विकास हुआ अब सवाल बड़ा इंट्रेस्टिंग है और सवाल यह है कि जैन धर्म का विकास गंगा की घाटी में हो रहा है तो कैसे हो रहा है तो आपको मालुम है कि सर्वपथम बिहार गिरी के बिहार के राज गिरी में सर्वपथम पहली लोहे की खान मिली मने हम कह सकते हैं डिस्कवरी आफ आइरन अइल्ड आइरन नोहाव की कैसे लोहे का उप्योग किया जाए माने लोहे को गलाने की तकनीक का पता चला साथी साथ कंगा घाटी में पानी की उपलब दता इन दोनों ने उत्पादन को गढ़ावा दिया जिसने बचत दिया और बचत के साथ साथ खपत भी दिया इसने आधार प्रोवाइड दिया आउकास दिया आदमी के पास अब समय है क्योंकि बचत है इंदों के आधार पर तर्क एवं चिंतन दोनों आते हैं और एक नए विचार जैन धर्म को सुनते लोग कह क्या रहे हैं है क्या है हमारे पास जैन धर्म कुल चौविश तीर ठंकर है प्रथम है रिशब दियो और ऐसे करते करते ट्वंटी थर्ड है पार्फनात और ट्वंटी फोर्थ है महावीर इनी ट्वंटी थर्ड और ट्वंटी फोर्थ को एतिहासिक माना जाता है ट्वंटी थर्ड और ट्वंटी फोर्थ तो अब हुआ अब हुआ ट्वंटी थर्ड है फिर थंकर यह जैन धर्म के पहले पहले एतिहासिक पूरुस है इनका प्रतीक क्या है बटा साप का फन किसका पाशनात का आई बात समझ में है अब यह जो ट्वंटी थर्ड त्रिथंकर है जिनका नाम पाशनात है वो पहले इतिहासिक पूरुस हैं और इनका प्रतीक साप का फन है पाशनात मूलताह कासी वारानसी के रहने वाले हैं एक्चुली कासी नरेश थे जिनका नाम था अस्वसेन इनका विवा वामा से होता है इनकी संतान है जो उनका नाम है पाशनात और पाशनात का विवा प्रभावती से होता है आई बास समझ में और इनके कोई पाशनात के संतान नहीं थी पाशनात ने तीस वर्ष तक ग्रहस्त का जीवन बिताया पाशनात में फिर क्या हुआ तीस वर्ष की आयू में बिता पाशनात ने ग्रह त्याग किया और राची के समेद परवत पर चले गए इसी समेद परवत पर तिराची दिन तब किया और बिता शोरी सहाब पिट्टी फॉर्थ डे इनको ग्यान मिल गया कब ग्यान मिला अट्टी फॉर्थ डे आई बास समझ में ग्यान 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 अट्टी फॉर्थ डे बेटा इनको ग्यान मिला जिस दिन जिस दिन इनको ग्यान मिलता है उसी दिन ये निर्ग्रंथ कहे गए उसी दिन ये निर्ग्रंथ कहे गए इस निर्ग्रंथ का मतलब फ्री फ्राम बॉन्डेज इंके अनुधky आई भी निर्गरंथ कहे गए निर्गरंथ का मतलब बिना बंधन के फ्री फ्राम बॉंड़ेच्ट अब महावीर स्वामी इनका नाम था वर्धमान वास्तविक नाम इनके माता पिता यह सब लोग पार्ष नार्थ के सिर्सित्य आई वास समझ में अब सवाल यह उड़ता है कि पार्ष नात को क्या ग्यान मिला तो बिटा पार्ष नात को ग्यान मिला अहिंसा सत्य अस्त्य और अपर इग्रे ग्यान से देखना आप सोच रहे होंगे कि सर यह स्तेक आर्थ क्या है माने चूरी ना करना और अपरिग्रह का मतलब क्या है बिना आप सकता के इकठा ना करना जैसे आप लोग तमाम नोट्स तमाम कापी किताब इकठा करने लगते हो मत करिए अपरिग्रह यह जो चार ग्यान मिला इसी को कहा जाता है पार्शनात की सिच्छा अब आईए अब आईए इस प्रकार जैन धर्म के संस्थापक पार्शनात लेकिन वास्तविक संस्थापक महावीर स्वामी अब देखेंगे महावीर महावीर एक राजा थे जिनका नाम ता सिदार्थ ये ग्यात्रिक छत्रिये हैं कुंड ग्राम के मुख्यां है और कुंड ग्राम बेटा वज्जी संग में इस्थित है तो ये है सिदार्थ सिदार्थ की पत्नी का नाम है त्रिशला ये त्रिशला वैसाली की हैं ये लिक्षवी राजवंस की हैं चेटक की बहन है बेटा और ये वही चेटक है जिसकी बहन है स्वारी कुत्री है बिंबसार की पत्नी याद आ रहा है सिदार्थ और त्रिशला के पत्र है नंदी वर्धन पत्री है सुभद्रा और एक और पत्र है जिनका नाम है वर्धमान ये वज्जी संग आपने सुना होगा क्या है वज्जी संग में वज्जी संग आठ राज्यों का संग है और उसी में से एक है कुंडग्राम आई वासमज में तो ये है महाविर स्वामी के पर्सनल हिस्ट्री हुआ क्या ये वर्धमान की पत्नी का नाम है ये सोदा और इनकी बच्ची का नाम है पुत्री का नाम है प्रिये दर्सना आई वासमज में वर्धमान का विवा कि इससे हो रहा है ये ये सोदा से ठीक है अब जो जैन ग्रंथ है कल्प सूत्र बताओंगा किस ने लिखा है भद्रबाहू द्वारा रचित कल्प सूत्र की कहानी के अंसार वर्धमान ने तीस वर्ष की आयू में अपने भाई अपने भाई नंदि वर्धन से अनुमती लेकर घर छोड़ दिया इस घटना को क्या गहा जाता है निस्ट्रमर कहा जाता है इस घटना को निस्ट्रमर कहा जाता है आपकी जानकारी के एक बात और बता दू की जो जैन साहित है ये प्राकिर्त भासा में लिखा है इसमें लिखा है प्राकिर्त भासा में और अगर एक्जाम में आ जाए कि लिपी कैसी है तो टिक कर देना अर्द मगधी ये भी सवाल कई बार एक्जाम में पूछ लिया जाता है कि जैन साहित किस भासा में लिखे तो अपने भाई से अर्मत लेकर घर छोड़ा इस घटना को कहा जाता है क्या निस्क्रमर अब आगे बढ़िए घर छोड़ने के बाद कहा आए शडवन आए घर छोड़ने के बाद शड़वन आए यहां सडवन में बेटा क्या किया बर्दमान ने अपना अभूसर्ट फेक दिया और अपने हाथों से अपने बालों को नोच डाला इसीरी यह जैंधर में प्रवेश की पहली सर्थ है बाल बुडवाना अपने हाथों से बाल को उखार दिया फिर कहां आए कुम्हार ग्राम आए और यही पर तेरा माह तक तब किया तो घर छोड़ने के बाद कहां आए सडवन आए और सडवन में अपने आभूसन फेक दिया और अपनी हाथों से अपने बालों को नोच डाला और फिर वहां से कहां आए कुम्हार ग्राम फिर कुम्हार ग्राम से कहां आए फिर कुम्हार ग्राम से रिजुपालिका नदी के तट पर आए जगह का नाम था जिम्भिक ग्राम जगह का नाम था यहीं पर बारा वर्ष तक साल विक्ष के नीचे तपस्या किया और फिर उस तपस्या के बाद इनको ग्यान की प्राप्ति हुई और जब ग्यान की प्राप्ति हो गई तो कहा गया कि इनको कैवल्ले मिल गया बुद्धिजम में क्या कहा गया था ग्यान प्राप्ति को आप में से कौन बताएगा निर्वान और जब ग्यान प्राप्ति को कैवल्ले कहा गया तो जिसको ग्यान मिल रहा है या जिसको ग्यान प्राप्त हो रहा है उसको क्या कहा गया उसको बेटा केवल्ले कहा गया क्या कहा गया केवल्ले तो ये भी पीटी का सवाल है ये भी पीटी का सवाल है रिजुपालिका नदी भी हमारे लिए पीटी का सवाल है जिंदिक ग्राम हमारे लिए पीटी का सवाल है साल का व्रिक्ष भी हमारे लिए पीटी का सवाल है अजब ग्यान की प्राप्ति हो गई तो क्या कहला है के विलिड अब जलाएं की उपाद ही देखना जान की प्राप्ती जान की प्राप्ती तो कहलाएं के विलिड अब जब ज्यान की प्राप्ती तो इंदिरियों पर नियंत्रण तब जब इंदिरियों पर नियंत्रण तब क्या कहलाएं जित्ते अंदिरिये अठवा कहलाएं जिन जन्ता ने उपादी दी महावीर का जन्ता ने उपादी दिया महावीर का क्योंकि पहले पार्षनात के सिस्थ थे अता एक और उपादी है क्या निर्गरंथ ज्यान की प्राप्ती हुई तो एक उपादी केविलिन एक उपादी जिते अंदिरिये एक उपादी जिन एक उपादी महावीर एक उपादी निर्गरंथ हलो विटा चूकि गोत्र क्या था नत इसलिए एक और उपादी इसलिए एक और उपादी क्या नत पुत्त एक और उपादी एक और उपादी एक और उपादी एक और उपादी निगंट नात पुत्त अब एक्जाम में कोई सवाल आ जाए पुत्त से टाइटिल से संबंदे तो हमारा ये लेक्चर देख लेना मिला लेना के विलिन जितेंद्रिये जिन महावीर निर्गरंथ नत पुत्त और एक और उपादी निगंट नात पुत्त ये है महावीर की उपादी एक उपादी और है एक उपादी और है जब इनको कहा गया दिया गया टाइटिल श्रमड तो ये भी जंता ने रखा था तो कि ये संका से मुक्त थे एक और नाम है इनका उपादी और हत ठीक है अब ध्यान लखना जब ये जब ये तपस्वी जीवन बेतीत कर रहे थे जब ये तपस्वी जीवन बेतीत कर रहे थे तब कुछी दिन तक के लिए इनका साथ मक्कली गोसाल ने दिया था जो और ये मक्कली गोसाल वही है जिन्हों ने या जो आजीवक संप्रदाए के जनक माने जाते है ठीक है आई वास समझ में तो ये रहा अब पार्षुनात की सिक्षा में पार्षुनात की सिक्षा में महावीर ने एक और सिक्षा जूड़ा तो पहले से ही पार्षुनात ने दिया था सत्य अहिंसा अस्ते अपरिग्रे पांचवा जो महावीर ने जूड़ा बिटा वो है प्रह्मचर ये महावीर ने जूड़ा अब कितना हो गया कुल पांच कितना हो गया पांच इनने पांच सिक्षाओं को क्या कहा गया वरत कहा गया तो ये पांच सिक्षा है अब अगर इसका पालन साधू कर रहा है तो बिटा ये कहलाता है महावरत और अगर पालन कोई ग्रहस्त कर रहा है तो बिटा अड़ु वरत कहलाता ये भी पीटी का सवाल है साधू पालन करे तब महावरत और ग्रहस्त पालन करे तब अड़ु रख तो ये है बेसिक जैनिजम बेसिक बताया है मेरे के बड़ एडवांस क्लास के लिए भाग दो करेंगे जैसे बुद्धिजम में किया है भाग एक भाग दो और मेरा विश्वास करिए आप कापी पैन लेकर बैठिए जितना मैंने आपको बोर्ड पर लिखा है अपना नोर्स बनाते चलिए मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ निरास नहीं होंगे आप एक्जाम में इसके पहले भी हम कई टॉपिक ले चुके हैं यूटूब पर और वो टॉपिक लेते हैं जहां से परिक्षा में हमसे सवाल गलत हो जाता है एक मेने टॉपिक कराया है एकोनॉमिक आस्पेक्ट आफ बिटिश रूल बिज्ञान में कराया है नैनो टेक्नलोजी बिज्ञान में ही कराया है स्पेस रिसर्च इसके लावाँ आप मेरी एस्पेसल क्लास में देखें तो वो टॉपिक जो सामानते हच छूट जाते जैसे सिक्कों का इतिहास सोर्सेस टूनो इंड नियर हिस्ट्री भारति इतिहास को जानने के सुख विदेशी बीवराण तो आप उनको भी देख सकते हैं तो यह रहा भाग एक जैनिजम का यह है जैनिजम का भाग एक भाग दो जैनिजम का जैन धर्म का एडवांस लेविल फिलासफी करेंगे स्यादवाद अनेकांतवाद म्यायवाद जैन धर्म का धर्शन जैन धर्म कैसे बहुत धर्म से अलग है और फिर कैसे जैन धर्म में विभाजन होता है और फिर जैन साहित और फिर कौन-कौन से राजाओं ने जैन धर्म को प्रश्रे दिया यह हम लोग अपनी अगली वीडियो में देखे लिए भाग दो समझ गये